तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको gargi Puraskar 2021-22 के लिए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म कैसे भरा जाता है उसके बारे में Step By Step जानकारी वो देने वाला हूं। जिन बालिकाओं ने वर्ष 2020 में कक्षा 10वीं पास की है और वर्तमान सत्र में यानी सत्र 2021-22 में कक्षा 12वीं में अध्ययनरत हैं, तो ऐसी जो बालिकाएं हैं अपनी गार्गी पुरस्कार की द्वितीय किस्त के लिए ऑनलाइन आवेदन वो कर सकती हैं। अब ऑनलाइन आवेदन को लेकर बालिकाओं के सामने कई तरह की समस्याएं आ रही हैं, वो अपना आवेदन फॉर्म ही नहीं भर पा रही। तो इस वीडियो में मैं आपको आवेदन फॉर्म भर के भी दिखाऊंगा और साथ साथ में जो बालिकाएं गलती कर रही हैं उन गलतियों को भी आपको बताते जाऊंगा। तो मेरे साथ वो आप बने रहे। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI और आप देख रहे हैं Raj school help YouTube channel. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, गार्गी पुरस्कार की द्वितीय किस्त के ऑनलाइन आवेदन के लिए आपको शाला दर्पण की ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करना है, जो कि इस प्रकार से होगी। इसी वेबसाइट के मदद से आपको ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरना है। अब देखिए, जैसे इस वेबसाइट पे आप विजिट करोगे तो डायरेक्ट लिंक है आपको नहीं मिलेगा। तो हमने आपकी सुविधा के लिए हमारी वेबसाइट पे डायरेक्ट लिंक है वो प्रोवाइड करवा दिया है और हमारी वेबसाइट का नाम है W W W dot RAJ GURUJI dot com. अब जैसे इस वेबसाइट पे विजिट करोगे, थोड़ा सा नीचे आओगे और नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पे आपको गार्गी पुरस्कार का लिंक है वो मिल जाएगा। इस लिंक पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और इस लिंक पे क्लिक करने के बाद एक और नया पेज है वो ओपन हो जाएगा इस तरह से। इस पेज में गार्गी पुरस्कार से संबंधित जो भी नियम है, जो भी नए नए अपडेट आते हैं, उन सभी की जानकारी आपको यहाँ पे वो मिल जाएगी। अब ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरने के लिए देखिए सबसे ऊपर आपको यहाँ पे दो लिंक है वो मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको सबसे ऊपर लिंक मिलेगा ऑनलाइन आवेदन कक्षा 10वीं, तो इस लिंक पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और जैसे इस लिंक पे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने देखिए इस तरह का एक पेज है वो ओपन हो जाएगा और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ मिलेगा गार्गी पुरस्कार आवेदन प्रपत्र द्वितीय की सत्र दो हजार उन्नीस बीस। इसको देख के आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है कि यहाँ पे सत्र दो हजार उन्नीस बीस क्यों लिखा है। हालांकि सत्र दो हजार इक्कीस बाईस चल रहा है, हम तो द्वितीय किस्त के लिए ऑनलाइन आवेदन कर रहे हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपको कहना चाहूंगा, देखिए जिन बालिकाओं ने वर्ष 2020 में कक्षा 10वीं पास की थी तो उन बालिकाओं को सत्र दो हजार इक्कीस बाईस में द्वितीय किस्त वो मिल रही है। तो इसको देख के आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे आना है और नीचे आने के बाद देखिए दोस्तों आपको यहाँ पे दो ऑप्शन है वो दिखाई देंगे। पहला ऑप्शन आ रखा है प्रथम किस्त का आवेदन किया है एवं उसका अनुमोदन हो चुका है, और दूसरा ऑप्शन यहाँ पे आ रखा है पूर्व में प्रथम किस्त के लिए आवेदन नहीं किया है एवं केवल द्वितीय किस्त में आवेदन करना चाहते हैं। अब दोनों का मतलब क्या है वो समझ लीजिएगा। देखिए, जिन बालिकाओं ने पहली किस्त के लिए आवेदन किया और उनको पहली किस्त मिल चुकी है, तो ऐसी बालिकाएं अपने द्वितीय किस्त के ऑनलाइन आवेदन के लिए इस ऑप्शन को है वो सिलेक्ट करेंगी।
और इसके अलावा जो अगला जो ऑप्शन है इसका मतलब ये है कि जिन बालिकाओं ने पहली किस्त के लिए ऑनलाइन आवेदन नहीं किया और ना ही उन्हें किस्त मिली है तो ऐसी जो बालिकाएं हैं इस ऑप्शन को वो सिलेक्ट करेंगे। ध्यान रखना इस बात को, यहाँ पे आपको गलती नहीं करनी है, अगर गलत जानकारी भरोगे तो डाटा वो एरर आएगा। चलिए मैं यहाँ पे देखिए एक बालिका का जो आवेदन वो करने जा रहा हूं और इस ऑप्शन को मैं सिलेक्ट करता हूं। इस ऑप्शन को मैंने इसलिए सिलेक्ट किया है क्योंकि बालिका ने पहली किस्त के लिए पहले आवेदन नहीं किया था, इसलिए मैं डायरेक्ट द्वितीय किस्त के लिए ऑनलाइन आवेदन है वो कर रहा हूं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले तो बालिका का नाम आपको लिखना है, उसकी माता का नाम आपको लिखना है, दसवीं के रोल नंबर लिखने हैं, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपको यहाँ पे डालनी है। और यहाँ पे बालिका का जो नाम है, माता का नाम है, रोल नंबर जो दसवीं के रिकॉर्ड में सेम का सेम आपको वही डालना है, उसकी स्पेलिंग आपको गलत नहीं करनी। गलत करोगे तो डाटा वो मैच नहीं होगा। तो चलिए मैं एक बार डिटेल फिल कर लेता हूँ। डिटेल फिल करने के बाद आपको यहाँ प्रमाणीकरण करे, इस पे आपको क्लिक करना है। और जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो देखिए इस तरह से आपके सामने आवेदन फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। अगर आपको ये आवेदन फॉर्म ओपन नहीं आ रहा है तो इसका मतलब है कि आपका जो डाटा है वो शाला दर्पण की वेबसाइट पे अपडेट नहीं है। अपना डाटा अपडेट करवाने के लिए आप संबंधित अपने ब्लॉक के सीबी ऑफिस से आपको संपर्क करना पड़ेगा और अपना डाटा वो ऐड करवा लीजिएगा। अपने टेंथ की मार्कशीट वो साथ लेके आपको यहाँ पे जाना है। अब इस फॉर्म के अंदर जो बालिका के टेंथ में जो रिकॉर्ड है वो सेम का सेम आपको यहाँ पे दिखाई देगा। यहाँ आपको डीओबी है वो भी दिखाई देगी। अगर बाय डिफॉल्ट अगर डीओबी आपको यहाँ पे शो नहीं हो रही है तो आप मैनुअली है अपने हाथों से है वो लिख सकते हो। तो चलिए मैं यहाँ पे डीओबी है वो लिख देता हूँ, इस तरह से आपको भी लिख देना है, लेकिन डीओबी टेंथ की मार्कशीट में वैसी की वैसी आपको यहाँ पे लिखनी है। चलिए इसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा नीचे आना है और नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पे लिखा कि वर्तमान में अध्ययनरत विद्यालय का विवरण, यानी बालिका फिलहाल सत्र दो हजार इक्कीस बाईस में कक्षा बारहवीं में जिस स्कूल में अध्ययनरत है उसी स्कूल का प्रमाणीकरण आपको ऑनलाइन करना है। ऑनलाइन कैसे करोगे तो यहाँ पे देखिए आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। पहला ऑप्शन आ रहा है government private school and student SR number, यानी आप एसआर से भी अपने आप को वेरीफाई कर सकते हो। इसके अलावा दूसरा जो ऑप्शन है वो आ रहा है स्टूडेंट एनआईसी आईडी, यानी आप एनआईसी आईडी से भी अपने आप को वेरीफाई कर सकते हो। अब सबसे ज्यादा जो प्रॉब्लम आ रही है वो यहीं से है, वो आ रही है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको जानकारी देना चाहूंगा, देखिए गवर्नमेंट स्कूल का पोर्टल होता है उसको बोलते हैं शाला दर्पण पोर्टल, और प्राइवेट स्कूल का जो पोर्टल होता है उसको बोलते हैं पीएसपी पोर्टल। और इन दोनों ही पोर्टल पर जो स्टूडेंट हैं या जो बालिका है उसका डाटा है वो ऑनलाइन चढ़ाया जाता है और वहां पर उसको एक एसआर नंबर है वो दिया जाता है। इसके अलावा जैसे ही उस एसआर नंबर उस बालिका को दिया जाता है या पोर्टल पर उसका नाम चढ़ाया जाता है तो उसी पोर्टल के माध्यम से बालिका को ऑटोमेटिक एनआईसी आईडी वो मिल जाती है, जो कि संबंधित स्कूल से आपको संपर्क करना पड़ेगा एनआईसी आईडी के लिए और एसआर के लिए। ठीक है, इसको आपको सिलेक्ट कर लेना जो भी आपके पास अवेलेबल हो। मैं यहाँ पे एसआर को सिलेक्ट कर रहा हूँ। ठीक है, इसके बाद आपकी स्कूल का प्रकार आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। अगर आप गवर्नमेंट स्कूल से हैं तो इसको सिलेक्ट करना है, यदि गवर्नमेंट स्कूल संस्कृत से है तो इसको सिलेक्ट करना है, यदि राज्य के मॉडल स्कूल है तो इसको सिलेक्ट करना है, यदि प्राइवेट स्कूल है तो राज्य के निजी स्कूल का आपको सिलेक्ट करना है, इसके अलावा अन्य कोई स्कूल है, मान लीजिए आप दूसरी फिलहाल कोई पढ़ नहीं रहे हो स्कूल के अंदर, या आईटी आप कर रहे हो या कोई दूसरा डिप्लोमा कर रहे हो, तो ऐसे में आपको इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। चलिए मैं यहाँ पे राज्य के निजी विद्यालय को सिलेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि जो बच्ची है वो प्राइवेट स्कूल में पढ़ रही है फिलहाल, इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब जैसे मैंने इसको सिलेक्ट किया, यहाँ से आपको डिस्ट्रिक्ट है वो सिलेक्ट करना है, यानी जो स्कूल है वो कौन से डिस्ट्रिक्ट में है। भले ही आपका डिस्ट्रिक्ट दूसरा हो और आपकी स्कूल है वो दूसरे डिस्ट्रिक्ट की हो, लेकिन स्कूल कौन से डिस्ट्रिक्ट में है वो डिस्ट्रिक्ट आपको यहां से सिलेक्ट करना है। उसके बाद उसका जो ब्लॉक है आपको यहां से सिलेक्ट कर लेना है और इसके बाद यहां से आपकी स्कूल का नाम आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पे स्कूल है वो सर्च कर लेता हूँ, ये स्कूल है। अब इसके बाद आपको यहाँ पे देखिए स्टूडेंट के एसआर नंबर आपको डालने, क्योंकि हमने यहाँ पे देखिए ऊपर एसआर नंबर है वो सिलेक्ट किया है। यदि आप एनआईसी आईडी सिलेक्ट करते हो तो नीचे आपको एनआईसी आईडी वो डालनी है। मैं यहाँ पे एसआर नंबर है वो डाल रहा हूँ। अब सबसे ज्यादा जो लफड़ा होता है वो यही होता है, यहीं से फॉर्म नहीं भरा जाता है। और लफड़ा क्या होता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे कोई भी एक एसआर है वो लिख देता हूँ इस तरह से, और फिर मैं यहाँ अभ्यर्थी का वर्तमान में अध्ययनरत विद्यालय प्रमाणीकरण करे, इस पे जैसे मैं क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देखोगे ये एरर आ जाता है, स्टूडेंट नोट वेरीफाई। अब ये क्यों आ रहा है तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि देखिए जो स्कूल का जो पोर्टल होता है उस पोर्टल पे स्टूडेंट के एसआर नंबर चढ़े हुए होते हैं, तो यहाँ पे आपको वही जो एसआर नंबर है वो डालने हैं। ये नहीं कि स्कूल के कोई डॉक्यूमेंट पे एसआर स्कूल वालों ने लिख दिए वो आपने डाल दी उसको आपने सही मान लिया, नहीं। अगर आप ऐसा करोगे तो हो सकता है कि पोर्टल पे कोई दूसरे एसआर हो और स्कूल के किसी डॉक्यूमेंट में कोई दूसरा एसआर हो, तो यहाँ पे ये एरर ही आएगा। मैं आपको फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे दिखा देता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे बालिका का जो एसआर है आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए पोर्टल का स्क्रीनशॉट है और यहाँ पे देखिए इस पोर्टल पे एसआर नंबर ये लिखा हुआ है, ठीक है। अगर इसकी एनआईसी आईडी की अपन यहाँ पे बात करें तो थोड़ा सा मैं यहाँ पे नीचे चलता हूँ, तो ये देखिए बालिका की एनआईसी आईडी है यहाँ पे, ये देखिए एनआईसी आईडी है और इसी के आगे ये एसआर है। तो यही आपको यूज करना है, तो इसके लिए आपको स्कूल से ही संपर्क करना पड़ेगा। तो चलिए मैं वापस फॉर्म की ओर चलता हूँ और यहाँ पे सही एसआर वो डालता हूँ, आपको दिखाता हूँ। मैंने सही एसआर डाल दिया, फिर से इसको वेरीफाई करते हैं और जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा तो क्लिक करने के बाद अब की बार हमारा जो एसआर है वो वेरीफाई हो जाएगा और नीचे देखिए जन आधार की डिटेल वो मांग ली जाएगी। अगर एसआर वेरीफाई नहीं होगा, एनआईसी आईडी वेरीफाई नहीं होगी तो जन आधार की डिटेल वो नहीं मांगी जाएगी। अब जन आधार के अंदर यहाँ पे परिवार का जो जन आधार नंबर वो डालना है और अपने जन आधार में बालिका का जन आधार की जो मेंबर आईडी है वो कौन सी है वो आपको यहाँ पे डालनी है। तो चलिए मैं यहाँ पे जन आधार वो डाल देता हूँ और यहाँ पे मेंबर आईडी वो भी डाल देता हूँ। ये दोनों ही अलग अलग होंगे क्योंकि एक तो हमारे पूरे परिवार का एक ही जन आधार नंबर होता है, उसके बाद हर एक सदस्य का अलग अलग जन आधार नंबर होता है, तो वो आपको यहाँ पे डालना है। फिर आपको यहाँ पे जन आधार प्रमाणीकरण करने वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो इस बार आप यहाँ पे देखोगे कि हमारा जो जन आधार है वो वेरीफाई हो चुका है। नीचे सक्सेसफुली का मैसेज है वो आ जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हो सक्सेसफुली का मैसेज यहाँ पे आ चुका है।
अब यहाँ पे ये सबसे बड़ी समस्या आ रही है, क्योंकि जैसे ही बालिका अपना जन आधार नंबर डालती है तो यहाँ पे फिर से एरर वो आ जाता है, यहाँ पे सक्सेस वो नहीं दिखाता है। जब तक ये पट्टी ग्रीन नहीं हो जाएगी और यहाँ पे सक्सेस लिखा नहीं आएगा, जब तक आप अपने जन आधार को वेरीफाई नहीं कर सकते। अब ये देखिए कई कारण हो सकता है जन आधार नहीं वेरीफाई होने का। एक तो हो सकता है कि जन आधार में बालिका के नाम की स्पेलिंग या डीओबी वो सही नहीं है। इसके अलावा यदि ये भी सही है तो हो सकता है कि बालिका के जन आधार में बालिका का खुद का अकाउंट नंबर है वो लिंक नहीं है। अगर अकाउंट नंबर भी लिंक है तो हो सकता है कि बालिका के बैंक अकाउंट में जो बालिका के टेंथ के रिकॉर्ड में जो नाम की स्पेलिंग है उस आधार पे उसका बैंक अकाउंट नहीं है। तो ऐसे में ये कई चीजें होती हैं, इस वजह से एरर आता है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, जैसे मैंने इस जन आधार को सिलेक्ट किया या फिर नंबर यहाँ पे डाला, इसको प्रमाणीकरण किया, तो नीचे आप यहाँ पे देख सकते हो कि ऑटोमेटिक यहाँ पे बालिका के अकाउंट नंबर है वो आ चुके हैं। क्योंकि ये जो अकाउंट नंबर है बालिका के जन आधार कार्ड के साथ लिंक है, तो यहाँ पे आपको मैनुअली अपने अकाउंट नंबर नहीं डालने, ये ऑटोमेटिक है, जन आधार से वो उठा लेगा। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है। इसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको अध्ययनरत जो प्रमाण पत्र है वर्तमान विद्यालय का वो आपको यहाँ पे अपलोड करना है। और अपलोड करने के लिए चॉइस फाइल वाला ऑप्शन आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। अब जहां पर भी आपका डॉक्यूमेंट है उस डॉक्यूमेंट को आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। चलिए मैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट है वो सिलेक्ट कर लेता हूँ और ये हमारा सर्टिफिकेट है। फिर से आपको यहाँ पे अपलोड सर्टिफिकेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, तो आपका जो सर्टिफिकेट है या डॉक्यूमेंट है वो अपलोड हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखना इसकी जो साइज है वो 50 केबी से तो कम नहीं होनी चाहिए और 100 केबी से वो ज्यादा नहीं होनी चाहिए। अब जैसे हमने यहाँ पे देखिए अपलोड किया तो इस तरह से हमारा जो सर्टिफिकेट है वो दिखाई देने लग गया है, ठीक है। सारा काम कंप्लीट हो गया, बस इतना ही काम आपको करना है। केवल आपको अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, जन आधार वेरीफाई करना है, अकाउंट नंबर है ऑटोमेटिक आ जाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए नीचे दो ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, फाइनल सेव करे या बिना सेव करे वापस जाए। तो हमें तो फाइनली सेव करना है, तो फाइनल सेव करे वाले ऑप्शन को अपन क्लिक करते हैं। और जैसे अपन इस पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आप यहाँ स्क्रीन पे देखोगे कि आपका जो फॉर्म है वो फाइनली सबमिट हो जाएगा। तो दोस्तों आप यहाँ स्क्रीन पे देख सकते हो आपके पास एक मैसेज है वो आ जाएगा, detail successfully save for your application number. इस एप्लीकेशन नंबर को आपको याद करना है, सही तरीके से आपको लिख लेना है, ठीक है। इसको आपको क्लोज है वो कर देना है, बस आपकी तरफ से काम हो गया। इसके बाद नीचे देखिए प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक आपको मिल जाएगा, इस पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो आपका अपना फॉर्म है वो डाउनलोड कर लेना है और उसे अपने पास है वो सुरक्षित रख लेना है। तो इस तरह से आपका फॉर्म आपको दिखाई देगा। प्रिंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और प्रिंट कर लेना है, सेव कर लेना अपने पीडीएफ फाइल में। यहाँ पे सारी चीजें हैं आपको देखने को वो मिल जाएंगे, हर एक चीज आपको मिलेगी। ये भविष्य के लिए है कि आपको जब भी अपने आवेदन फॉर्म को वेरीफाई करना हो या फिर उसका स्टेटस आपको चेक करना हो तो इसकी आपको जरूरत है वो पड़ने वाली है। चलिए हमारा काम है वो कंप्लीट हो चुका है। एक बार पीछे वापस पोर्टल की तरफ अपन यहाँ पे चलते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे पोर्टल की तरफ है वो चलता हूँ, वापस यहाँ पे आवेदन करे वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ और अब इसका जो स्टेटस है वो अपन देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे आपको दो तीन ऑप्शन है वो दिखाई देते हैं। यहाँ तो आवेदन के लिए है, फिर आवेदन प्रिंट करने के लिए है और आवेदन की स्थिति के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना आवेदन की स्थिति, यानी आपका जो आवेदन फॉर्म है वो वेरीफाई किया गया है सीबीओ ऑफिस के द्वारा या फिर रिजेक्ट किया गया है या फिर क्या स्थिति उसकी चल रही है। तो सबसे पहले तो आप अपने रोल नंबर से भी आप डाल सकते हो। तो चलिए मैं यहाँ पे छात्रा का नाम है वो डाल देता हूँ इस तरह से, और यहाँ पे जो मोबाइल नंबर है वो भी डाल देता हूँ। चलिए मैं यहाँ पे ये मोबाइल नंबर मैंने डाल दिया। अब रोल नंबर से भी आप कर सकते हो या फिर जो एप्लीकेशन नंबर अभी मैंने आपको बताया वो डाल सकते हो। तो चलिए अपन रोल नंबर है वो डाल देते हैं यहाँ पे। चलिए रोल नंबर डाल दिए। चेक एप्लीकेशन स्टेटस वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और नीचे देखिए आवेदन की स्थिति आपको नजर आ जाएगी। अब देखिए आवेदन नंबर आपको दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है, और इसकी स्थिति के आगे देखिए पेंडिंग आ रहा है। अब पेंडिंग का मतलब यही है दोस्तों कि फिलहाल आपका जो फॉर्म है वो संबंधित सीबीओ ऑफिस से या फिर आप गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ रहे हो तो संबंधित जो गवर्नमेंट स्कूल है उसने वेरीफाई नहीं किया है, तो आप संबंधित या तो गवर्नमेंट स्कूल से आप संपर्क कर लीजिएगा। यदि आप प्राइवेट स्कूल के अंदर पढ़ने वाले हैं तो आप संबंधित सीबीओ ऑफिस से इसके लिए संपर्क है वो कर लीजिएगा, तो वो वेरीफाई कर देंगे। और वैसे आपको उनसे संपर्क करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि समय मिलते ही वो अपने आप है आपका जो फॉर्म है वो वेरीफाई कर देंगे। अगर किसी प्रकार की कोई गलती रह जाती है, मान लीजिए आपने कोई गलत डॉक्यूमेंट है वो अपलोड कर दिया या फिर कोई गलत जानकारी आपने फिल कर दी, तो यहाँ पे वो कारण है, देखिए ये टिप्पणी नजर आएगी आपको, यहाँ पे टिप्पणी में लिख देंगे कि आपका फॉर्म है क्यों रिजेक्ट किया। एक बार फॉर्म रिजेक्ट होने के बाद फिर से आप अपने डाटा में अपडेट कर सकते हैं या अपने फॉर्म में अपडेट कर सकते हैं, वो तो बाद की बात है। और अपडेट के लिए भी लिंक आपको है यहाँ मिल जाएगा। हालांकि फिलहाल यहाँ पे अपडेट के लिए कोई भी लिंक है आपको नहीं दिख रहा है, लेकिन जल्द ही वो अवेलेबल हो जाएगा। तो दोस्तों देखिए इस तरह से तो आप फॉर्म भर सकते हैं। मैंने आपको फॉर्म भर के वो दिखा दिया, क्योंकि बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि गलती आ रही है, एरर आ रही है, फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं। तो गलती यहाँ पे फॉर्म की नहीं है, गलती आपकी खुद की है, क्योंकि आपका जन आधार कार्ड है उसके अंदर आपने अपडेट नहीं किया। अगर आपने अपना जन आधार अपडेट करवा लिया है तो आप कम से कम पंद्रह दिन के बाद वो अप्लाई कीजिएगा। अब देखिए जिस बालिका का मैं ये आवेदन फॉर्म भर रहा हूं अगले 18 दिन बाद में भर रहा हूं, क्योंकि इस बालिका के जन आधार कार्ड के अंदर है बैंक अकाउंट लिंक नहीं था और इसी वजह से वो फॉर्म नहीं भरा जा रहा था। और 18 दिन बाद के अंदर है यहाँ पे देखिए अपडेट होकर आसानी से फॉर्म है वो भर दिया गया है आपकी नजरों के सामने। तो अब आप ये कहोगे कि फिर तो डेट चली जाएगी। मैं आपको हर बार ये कहता हूं कि डेट की आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं करनी है। आपका ये RAJ GURU JI आपके लिए बैठा है, डेट है वो फिर से बढ़वा दी जाएगी, पहले भी बढ़वाई है और भी आगे है वो बढ़ा देंगे, आपके हित में अपन काम करेंगे। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना, और चैनल पर पहली बार आए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन है उसे भी दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन उसे भी ऑन कर लेना, ताकि इसी प्रकार से नई नई वीडियो की जानकारी वो आपको मिलती रहे। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।